साथियों हम मैंसे बहुत सारे लोग टाटा होर्न बिल या फिर HBX की बात करें तो उसकी लॉंचिंग को लेकर किर काफी ज़्यादा इंतजार कर रहे थे कोरोना पैंडमी की चलते हैं ये अलड़ी बहुत ज़्यादा डिले पहले से हो चुका है लिया जा अब उसका इंतजार और लंबा नहीं करते हैं टाटा ने एक प्रेस्ट लीड जारी की है जिसके बाद ये नुमान लगाया जा रहा है कि 4 अगस्त 2021 को यानि अब से कुछ ही दिनों बाद HBX को भारतिय बाजार में लॉंच कर दिया जाएगा 4 अगस्त को एक नया उत्पाद लॉंच करेगी टाटा ने ये का है अलांकि नाम नहीं बताया है कि वो HBX होगी या फिर को कुछ और होगा अलांकि यदि टाटा के ने जो बात कई है उसको कोट करें तो उन्होंने का है न्यू फोरेवर के अपने ब्रांड बादे को पूरा करते हुए टाटा मोटर्स एक और उत्पाद पेस करने के लिए पूरी तरह से तयार है टफ और स्पोर्ट सी अवतार के लौंच को देखने के लिए आप तयार हो जाएए इसी तरह की कुछ लेंगवेज यूज करने के साथ उन्होंने सीरियसली फन का यूज किया है यह वर्ड जो है आमतोर पर आप जानते हैं जो टियागो है उसमें सीरियस फन उसकी टेग लाइन है तो कहीं न कहीं यह भी अनुमान लगा जा रहा है कि कहीं टियागो से संबन दी तो कुछ ले टेस्ट अपडेट नहीं हो रहा है खेर साथ यह इन सभी तरह की संबावना के साथ सबसे ज़्यादा चर्चा टाटा की नई माइक्रो SUV होरन बिल की हो रही है और मीडिया हुसेज में आप देख रहे हैं बहुत सारी जो खबरें चल रही है उसके अनुसार सभी यही अनुमान लगा रहे हैं कि टाटा HBX चार अगस्ट को लौंच हो रही है आपको पताते हैं कि कंपनी की 2.0 डिजाइन लेंग्वेज को सपोर्ट करेगी टाटा HBX इसका फ्रंट प्रोपाइल है वो पूरी तरह से युमिनिट्व सिगनेचर फ्रंट है जो की हेरियर की तरह दिखती है और यह टाटा का सिगनेचर फ्रंट है आप जानते हैं साथी होरन बिल या फिर कहें कि HBX अलफा फ्रेटपॉम पर बनी है जिस पर पहले से अल्ट्रोज बनी होई थी यह काफी ज़्यादा सुरिक्षित रहने वाली है तो साथी हो आसा करेंगे 4 अगस्त 2021 हमारे लिए एक सांदार दिन साबित हो और टाटा अपनी इस माइक्रो एश्यू की लांच कर दें जिसमें 1.2 लिट्र का रिवो ट्रेन फेटरोल इंजन मिलेगा जो 85 बहपी का पावर और 113 अनम का टॉर्क जनरेट करेगा इसमें आप गो फाई श्पीड मैन्यूल के साथ कुछ जो अपर वेरेंट है वो आटोमेटिक के साथ भी मिल जाएंगे साथियों प्राइज की बात करना हालांकि अभी कंपनी ने जारी नहीं किया लियाजा हम ज़्यादा अनुमान नहीं लगा सकते लेकिन एक बड़ा अनुमान खरीद पाते हैं वो एक छोटी नेक्शन अब से कुछ समय बाद से खरीदना सुरू कर सकते हैं आसा करेंगे चार अगस्त 2020 को होर्न बिल ही लॉंच हो या फिर हो सकता है कोई कार का या फिर एरियर जैसी किसी कार का डार्क एडिशन लॉंच कर दिया जाए या फिर टियाग बिल अगस्त में लॉंच होनी तै है हो सकता है फांस तस दिन बाद हो लेकिन जो कि आप जानते हैं 99 परसेंट जो समभावना है वो चार अगस्त को ही है तो आप हमारे साथ बने रही है इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि टाटा होर्न बिल से समदे जो भी छोटी चोटी खबर होगी वो हम सबसे पहले आप तक पहुंचाएंगे आप सब यहां तक आए इस वीडियो को देखा इसके लिए और चैनल को सब्सक्राइब किया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू